Hello everyone, today we will read about noun. All living things around us are called noun. They all have names. All people have names, man, mother, soldier. इन ये सब जो है सबके नाम हैं। All the places have name, जैसे बीच, शॉप एंड लाइब्रेरी। ये जो है ये प्लेसेस के नाम हैं। स्टूडेंट्स, एनिमल्स हैव नेम्स, जो भी एनिमल्स हैं उनके नाम हैं, जैसे फॉक्स, बटरफ्लाई, एलिफेंट, इन सब के नाम होते हैं। तो ये क्या है हमारे noun. All things have names, जैसे कंप्यूटर, फ्लावर्स, बुक्स, ये सब क्या है नेम। तो नाउन क्या हुआ? All these names are called noun. Nouns are the name of people, place, things and animals. जो नाउन है वो एनिमल, पीपल, प्लेस और थिंग्स के नाम्स होते हैं। इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं हर एक का कोई ना कोई नाम है। तो टाइप्स ऑफ नाउन, नाउन जो है हमारे वो फाइव तरह के होते हैं। Common noun, proper noun, collective noun, material noun and abstract noun. तो स्टूडेंट्स, हम वन बाय वन इन सबको डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि ये जो नाउन है ये आगे हमारे बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं। Common noun, proper noun, collective noun and next is our material noun. First of all we will discuss about that is common noun. Common noun is the noun, noun is general and ordinary name of person, place, animal, things and event. जो कोई भी एनिमल, कोई भी पर्सन, कोई भी प्लेस, कोई भी इवेंट के लिए कॉमन चीज़ यूज़ की जाती है उसको हम कॉमन नाउन कहते हैं। जैसे doctor, teacher, mother, sister, ground, hospital, tiger, pencil, cricket, movie. ये जो है ये किसी के लिए भी यूज़ की जा सकती हैं। डॉक्टर, कोई भी डॉक्टर हो सकता है, ठीक है। डॉक्टर में अगर कोई मेल हो, फीमेल हो, कोई भी डॉक्टर हो तो वो डॉक्टर ही हम उसको बोलते हैं। टीचर के लिए भी। Now look at this example, the girl has a beautiful cat. तो गर्ल जो है वो कोई भी लड़की गर्ल हो सकती है, उसका नाम तो नहीं है ना, तो इसीलिए ये हो गया हमारा कॉमन नाउन। और कैट जो है वो भी हमारा कोई भी कैट हो सकती है। Dog is playing with frisbee in the park, क्योंकि यहाँ पे ना तो पार्क का नाम है, डॉग का नाम है, और ना ही किसी, ना गर्ल का नाम है, ना ही कैट का नाम है। तो ये हमारे कॉमन नाउन है। कॉमन नाउन वो नाउन होते हैं जो किसी के लिए भी यूज़ किए जा सकते हैं, उसको हम कॉमन नाउन बोलते हैं, जो कॉमन होते हैं। अगर मान लो एक गर्ल है उसके लिए भी, उसको भी हम गर्ल ही बोलेंगे, दूसरी को भी हम गर्ल ही बोलेंगे। डॉग है, जब तक उसका नाम नहीं दिया जाता, मैंने बोला रीटा, तो देन रीटा जो है वो प्रॉपर नाउन होगा, गर्ल कॉमन।
Now proper noun. Proper noun जो होता है वो किसी भी पर्टिकुलर पर्सन के लिए, प्लेस के लिए, एनिमल्स के लिए और थिंग्स के लिए जो उनका प्रॉपर नाम दिया जाता है उसको हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। प्रॉपर नाउन जो है हमेशा कैपिटल लेटर से शुरू होता है। जैसे जितने भी हम नाम देखते हैं, चाहे वो किसी टीवी चैनल का हो, किसी चीज़ का भी नाम हो, जैसे राम हो गया, सोनिया हो गया, मिसिस पार्कर हो गया, मुंबई हो गया, लंदन हो गया, सिटी होंडा हो गया, सोनी हो गया, टीवी हो गया, ओलंपिक गेम्स हो गया, ये सब जो हैं वो किसी न किसी के नाम हैं। किसी को आइडेंटिफाई करने के लिए उसको कोई ना कोई नाम दिया जाता है। जो वो नाम होता है, चाहे वो किसी स्कूल का हो जाए, किसी बिल्डिंग का नाम हो जाए, तो उस नाम को हम क्या बोलते हैं, प्रॉपर नाउन। लेकिन मान लीजिए हमने स्कूल दिया है और स्कूल की को अगर हमने स्कूल तो कॉमन नाउन हो जाएगा, लेकिन अगर उसी स्कूल का हम नाम देते हैं तो हमारा जो हो जाएगा वो प्रॉपर नाउन हो जाएगा। ऐसे मैंने बोला मैन, मैन कोई भी हो सकता है, अगर उसका नाम दिया है तो वो common noun. Now Riya calls her beautiful cat Kitty. Riya नाम है, कैट यहाँ पर कॉमन नाउन है और किटी भी यहाँ पर प्रॉपर नाउन है, क्योंकि रिया और किटी पर्सन के नाम हैं, उनसे हम उसको आइडेंटिफाई करते हैं। Fido is playing with a frisbee in the country club park. तो यहाँ पे फीडो और कंट्री क्लब जो कंट्री क्लब जो हैं वो प्लेसेस के मतलब ये किसी चीज़ के नाम हैं, इसीलिए जो ये है हमारे, ये है हमारे प्रॉपर नाउन। ठीक है, अगर इनका नाम दिया जाए तो ये प्रॉपर नाउन, अगर इनका नाम ना दिया जाए तो ये कौन से नाउन होते हैं हमारे कॉमन नाउन। ठीक है, जैसे कि फीडजो एक डॉग है, लेकिन यहाँ पर फीडजो दिया हुआ है, इसीलिए ही ये हमारा जो है प्रॉपर नाउन हुआ। अगर नेक्स्ट है कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन क्या होता है? अ नाउन जो कि group of collection, similar things का कलेक्शन हो, चाहे वो एनिमल्स का कलेक्शन हो, चाहे वो पर्सन का कलेक्शन हो, चाहे वो थिंग्स का कलेक्शन हो, उसको हम क्या बोलते हैं? किसी के ग्रुप को हम कलेक्टिव नाउन कहते हैं। जैसे मैंने बोला टीम ऑफ क्रिकेट्स, जो क्रिकेट्स की टीम है वो हमारा एक ग्रुप है, इसीलिए वो collective noun. The troupe of dancer, dancers का group, the herd of persons. The choir are performing tonight, यहाँ पर क्या है, सिंगर जो है, सिंगर जो का जो ग्रुप है वो परफॉर्मिंग कर रहा है। The bird was well fed, ठीक है, मतलब जो एनिमल्स जो हैन का ग्रुप है उन्होंने अच्छे से खाना खा लिया। तो ये जो है हमारा ग्रुप बताया है, जैसे क्रिकेट टीम हो गया, the bouquet of flower हो गया, ठीक है, जो फ्लॉक हो गया, the herd हो गया, जो एनिमल्स का ग्रुप है उसको हम क्या बोलते हैं, common noun. Now material, material noun. Material noun जो है वो होता है जो किसी भी सब्सटेंस के लिए यूज़ किया जाता है, प्रिपेयर अनदर थिंग्स। जैसे कोई चीज़ को बनाने के लिए जब किसी और चीज़ का यूज़ किया जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, मटेरियल नाउन। जैसे कि वीट हो गया, गोल्ड हो गया, सिल्क हो गया, stone, plastic, paper, glass, wood, इन चीज़ों से जो है कुछ ना कुछ बनता है। गोल्ड से ज्वेलरी बनती है, सिल्क से हमारी साड़ी बनती है। एग्जाम्पल देखिए, Simi look elegant in the silk dress in the party. तो सिल्क यहाँ पे मटेरियल हो गया क्योंकि उससे क्या बना है, ड्रेस।
The gold necklace is beautiful. तो गोल्ड क्या है हमारे यहाँ पर? मटेरियल। गोल्ड, गोल्ड से हमारा क्या बना है? नेकलेस। जिससे कोई चीज़ बनती है उसको हम क्या बोलते हैं? मटेरियल। जैसे कि हम यहाँ पर वुड ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम मिल्क ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम ऑयल ले सकते हैं। तो ये क्या है? Next abstract noun. Abstract noun जो होता है वो हमें बताता है quality that a person और थिंग हैज़, क्या उनकी क्वालिटी है, क्या वो काम करते हैं, क्या उनका स्टेट है, ठीक है। जैसे honesty the quality of human being, human being की क्वालिटी है। Fight the action of being involve in fight, action है उनका। अडल्टहुड स्टेट क्या है। Poverty the state of being poor. जब किसी की क्वालिटी, एक्शन या स्टेट को बताया जाता है तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एग्जाम्पल देखिए, the sports event was a grand success. जो स्पोर्ट्स इवेंट है वो सक्सेस, मतलब उनकी ये क्या है? State. The Sam was the great pain after hurting. उसको पेन हो रही है तो पेन क्या उसकी फीलिंग्स है, उसकी स्टेट ऑफ माइंड है। तो यहाँ पर जो सक्सेस और जो पेन है वो हमारा क्या हो गया, क्या हो गया हमारा? Now abstract. Now proper, common और कलेक्टिव नाउन जो है हमें यहाँ पर चूज करने हैं। ग्रेप्स क्या है हमारा? ग्रुप में आता है। फ्रीडम क्या है हमारी? एब्स्ट्रैक्ट में आएगा। स्पैरो हमारे एनिमल का नाम है। सिल्वर हमारा मटेरियल का नाम है। सेठी, मिस्टर सेठी हमारा जो है पर्सन का नाम है। कप जो है हमारे थिंग का नाम है। हैप्पीनेस एब्स्ट्रैक्ट नाउन आएगा। फ्लॉक जो है हमारा एब्स्ट्रैक्ट नाउन आएगा। और फ्रांस कंट्री का नाम है। बंच।